Hello friends, welcome to my channel VR ki Duniya. तो मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ कढ़ी की रेसिपी। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो मैंने एक बाउल में लिया है यहाँ पे दही। दही की क्वांटिटी आप अपने फैमिली मेम्बर्स के अकॉर्डिंग ज़्यादा या कम कर सकते हैं। तो मैंने करीब ढाई सौ ग्राम दही लिया है और इस दही को मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी, फेंट लूँगी पहले अच्छे से। फिर इसमें मैं डालूँगी red chilli powder. मैं कढ़ी इसी तरीके से बनाती हूँ। तो मैंने इसमें ऐड किया है red chilli powder, थोड़ा सा haldi powder, half half table spoon दोनों है। चिली की क्वांटिटी आप जैसा भी तीखा खाते हैं उस हिसाब से रख सकते हैं। और थोड़ा सा salt टेस्ट के अकॉर्डिंग। और अब हम इसको अच्छे से स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे इसको अच्छे से। मैं थोड़ा सा पानी डाला है, जो दही का कप है मैंने लिया है उसी में से थोड़ा सा पानी डाल के उसको मिक्स कर रही हूँ मैं। तो मैं इसे अच्छे से एक स्मूथ पेस्ट बना दूँगी इसका। तो देखिए मैंने स्मूथ सा पेस्ट बना दिया है। उसके बाद में इसमें ऐड कर रही हूँ बेसन। तो बस टू टेबल स्पून ऑफ बेसन बहुत है इसमें। थोड़ा सा बेसन मैं ऐसे इसको घोल के ऐड करके रखती हूँ। और ये कढ़ी आप इस तरीके से बनाइए ना, बहुत टेस्टी और बहुत अच्छी कढ़ी बनती है। तो इसमें मैंने थोड़ा सा पानी और ऐड किया है। उसके बाद मैं इस तरीके से इसको अच्छे से मैश कर लूँगी। मैं इतना अच्छे से पेस्ट बनाऊँगी कि लम्स ना रह जाए, जो बेसन है उसके लम्स ना रह जाएँ। तो बहुत अच्छे से, और अब मैं इसको ढक के रख दूँगी। तो देखिए इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है। तो मैंने इसको ढक के रख दिया है। तो चलिए अब मैं कढ़ी के लिए बेसन फेंट लेती हूँ। तो मैंने लिया है थोड़ा सा बेसन। आप बेसन की क्वांटिटी अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जो जितने भी फैमिली मेम्बर्स हैं। तो मैंने यहाँ फाइव टेबल स्पून लिया है बेसन, तो इतना इनफ है मेरे घर के लिए। तो इसमें मैं ना कोई Eno ऐड करूँगी, ना सोडा ऐड करूँगी, मैं कुछ भी ऐसा ऐड नहीं करूँगी और सिर्फ मैं पानी से घोल के इसको बनाऊँगी। और आप देखिएगा इसकी पकौड़ियाँ कितनी सॉफ्ट, कितनी फ्लफ़ी मिलती हैं। तो देखिए मैं इसको इस तरीके से अच्छे से हमें इसको फेंटना है, बहुत ज़्यादा अच्छे से हमें इसको फेंट लेना है बहुत अच्छे से। और इस तरीके से पानी में डाल के चेक करना है। अगर ये पानी में देखिए इस तरीके से ऊपर आ रही है ना, तो इसका मतलब है कि ये बहुत ही अच्छा, मतलब हमारा जो पेस्ट जो बन के रेडी हुआ है बहुत अच्छा रेडी हुआ है। और अगर ये इस तरीके से आप डालने के बाद ही अंदर बैठ जाती है तो मतलब अभी पेस्ट रेडी नहीं हुआ है। तो हमें इसको इतना फेंटना, इतना फेंटना और एक ही साइड फेंटना है, बहुत ज़्यादा उसको अलग-अलग तरीके से नहीं फेंटना है, बस एक ही साइड फेंटते जाना और इस तरीके से पानी में डाल के आपको चेक करना है कि ये ऊपर आ रहा है कि नहीं बेसन। अगर वो ऊपर आ रहा है it means बिल्कुल परफेक्ट आपका बेसन घुला है। तो देखिए बिना सोडा, बिना Eno के मैंने इसको इस तरीके से बनाया है। और देखिए काफ़ी अच्छी सी फूल गई हैं पकौड़ियाँ मेरी। और मैं आपको थोड़ा सा तोड़ के भी दिखा देती हूँ पकौड़ियों को। तो देखिए दबाने से देखिए कितनी सॉफ्ट है। सारी जो है बिल्कुल soft है। देखिए कितने अच्छे से क्रैक हो जा रही हैं ये। क्योंकि कढ़ी में जब पकौड़ियाँ soft होती हैं ना तो ये बहुत अच्छी लगती है। तो मैं आज प्लेन कढ़ी प्लेन जो पकौड़ी है उसकी कढ़ी बना रही हूँ। वैसे तो हम भज्जी कढ़ी बनाते हैं मतलब प्याज के पकौड़े की कढ़ी भी बनाते हैं। उसकी रेसिपी भी मैं आपके साथ बहुत जल्दी शेयर करने वाली हूँ। तो अब मैंने पैन कढ़ाई को गरम किया है और उसमें ऑयल डाला है। cooking oil आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, देसी घी या कुछ जो भी खाते हैं आप वो। मैंने सरसों ऑयल यूज़ किया है। मैंने डाला है जीरा और हींग। तो जीरा हींग जब तक मेरा चटक जाएगा अच्छे से, उसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा डालूँगी मेथी दाना, जो कि बहुत ज़रूरी है आपकी कढ़ी के लिए। और अब मैं डालूँगी इसमें थोड़े से कड़ी पत्ती और <clears throat> एक ग्रीन चिली मैंने डाली है, क्योंकि मैंने पेस्ट जो दही का बनाया उसमें भी red chilli powder डाला है, इसलिए मैंने चिली यहाँ पर सिर्फ एक ली है। और ये अदरक लहसुन का थोड़ा सा पेस्ट, आप मार्केट का भी अदरक लहसुन का पेस्ट यूज़ कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे घर का यूज़ कर रही हूँ। और इन सारी चीज़ों को मैं अच्छे से भून लूँगी। तो देखिए सारी चीज़ें अच्छे से भून चुकी हैं। तो अब मैं इसमें थोड़ा सा डालूँगी haldi powder, हाफ़ टेबल स्पून। और अब जो better मैंने बना के रेडी किया था वो, और हमें इसको better को डालने के बाद ऐसे ही चलाते रहना है ताकि आपकी दही फटे नहीं। और अगर आप इसको छोड़ देंगे ना तो बेसन नीचे लगने लगेगा और दही फटी फटी सी लगेगी। तो इसमें खूब सारा पानी डालना है हमें, क्योंकि ये जब बॉयल होता है ना तो थोड़ा सा थिक हो जाता है। तो इसको हमें कम से कम एक से डेढ़ गिलास आप पानी डालिए इसमें। तो मैंने एक गिलास के करीब पानी डाल दिया है और मैं इसको लगातार चला रही हूँ जब तक जब तक इसमें बॉयल ना आ जाए। तो देखिए मैं इसको लगातार चला रही हूँ तो मेरी दही फटी भी नहीं है, बॉयल भी अच्छा आ चुका है और ये हल्की गाढ़ी सी भी होने लगी है। तो इसको हमें इस तरीके से चलाते हुए बॉयल बॉयल करना है। तो देखिए काफ़ी अच्छा बॉयल आ चुका है। कढ़ी इतनी स्मूथ बनी है, इतनी soft बनी है, देखने से इसकी स्मूथनेस ही आपको दिख रही है कितनी स्मूथ कढ़ी बनी है। तो इसमें थोड़ा सा मैं डाल दूँगी नमक। नमक हम पहले ही better में डाल चुके हैं, इसलिए ध्यान से आप नमक डालें। तो देखिए कितनी स्मूथ कढ़ी है और ये बिल्कुल फटी भी नहीं है, दही मेरी बिल्कुल नहीं फटी है। और बस हमें इन्हीं स्टेप्स का ध्यान रखना है जो मैंने आपको बताए हैं।
कि कढ़ी का जब हम डाल रहे हैं जो better तो हमें बिल्कुल उसको चलाते चलाते रहना है, छोड़ना नहीं है। तो अब मैंने पकौड़ियाँ भी ऐड कर दी हैं और थोड़ी देर मैं इसमें बॉयल आने दूँगी। पकौड़ियाँ ऐड करने के बाद अब मैं इसको थोड़ा सा ढक के बॉयल आने दूँगी। तब तक मैं यहाँ तड़का तैयार कर रही हूँ। उधर मेरा थोड़ा सा बॉयल आ जाएगा। मैंने डाला है देसी घी दो दो चम्मच। और घी थोड़ा सा गर्म हो हो गया है। आपको जिससे भी आप तड़का लगाना चाहें, अगर आप घी को स्किप करना चाहते हैं, आप कर सकते हैं। आप cooking oil ले लीजिए, जो भी आप cooking oil यूज़ करते हैं। और अब मैं इसमें थोड़े से डालूँगी राई या सरसों के दाने हम बोलते हैं या राई बोलते हैं जिसको, वो। और थोड़ा सा राई मेरा चटकने लगा है अब। थोड़ा सा मैं फ्लेम को धीमा करूँगी और थोड़े से मैंने धनिया, साबुत धनिया लिया है जिसको क्रश कर लिया है थोड़ा, और थोड़े से कड़ी पत्ता और रेड चिली। और इनका मैं तड़का दूँगी और थोड़ा सा मैं डालूँगी इसमें कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे कि बहुत अच्छा कलर आता है। आपके तड़के में इतना अच्छा कलर आएगा कश्मीरी लाल मिर्च से। तो मैंने बस थोड़ा सा, क्योंकि थोड़ी कढ़ी थोड़ी कम है तो मैं थोड़ा सा ही तड़का रेडी कर रही हूँ। तो अब मेरा तड़का रेडी हो चुका है और मेरी कढ़ी में बॉयल भी आ चुका है और देखिए कलर कितना अच्छा सा है तड़के का। तो अब मैं इस तड़के को दे दूँगी अच्छे से। ये गरम गरम तड़के, तड़का मैंने दे दिया है और ये इतनी टेस्टी हो रही है, इतनी अच्छी खुशबू आ रही है मुझे। और बस ये कढ़ी हमारी बनके रेडी हो चुकी है और आप चावल के साथ इसको सर्व करिए और चावलों के साथ तो ये वैसे ही बहुत अच्छी लगती है और कढ़ी चावल मेरे फेवरेट है, मुझे बहुत पसंद है कढ़ी चावल। तो मैं, मुझे मेरे फैमिली में भी सबको बहुत पसंद है कढ़ी चावल। तो अब आइए मैं इसको सर्व कर लेती हूँ। तो अब मैंने इसको सर्व कर लिया है। आपको रेसिपी कैसी लगी तो मुझे ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching. Please like, share and subscribe my channel. मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी व्लॉग में। Bye bye, take care.